नमस्कार, मैं Ramesh Sharma, city big news Facebook YouTube channel में आप सबका स्वागत करता हूं। अभी हम लोग हैं बहुत चर्चित नाम है हिसार का, इस चुनाव में पिछले दिनों नगर निगम चुनाव में भी था, गौतम सरदाना जी के पास जो हिसार से मेयर है, तो इनके नाम के चर्चे से मार्केट गर्म है। इस वक्त यही है कि गौतम सरदाना किसको सपोर्ट कर रहे हैं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी में इनके मुंह से ही जानते हैं किस तरह से माहौल है भारतीय जनता पार्टी को लेकर, जो मार्केट में जो चर्चाएं चल रही है उस विषय पे ये क्या कहना चाहेंगे। गौतम जी, CITY BIG NEWS में आपका स्वागत है।
पहले तो रमेश जी धन्यवाद आपका जो आपने मुझे समय दिया और शहर की जनता से रूबरू होने का मौका दिया।
गौतम जी, जैसे भारतीय जनता पार्टी में आप हैं, आप हिसार से मेयर हैं और किस तरह का माहौल है इस टाइम चुनाव को लेकर, कल मतदान का समय है जैसे, उस हिसाब से?
भारतीय जनता पार्टी से ने मुझे टिकट दिया, भारतीय जनता पार्टी ने मुझे, सभी हिसारवासियों ने मुझे मेयर चुना और भारतीय जनता पार्टी से हमारे विजेंद्र सिंह जी उम्मीदवार हैं और भारतीय जनता पार्टी एक संगठित पार्टी है और नरेंद्र मोदी जी की कार्यशैली को देखते हुए हिसार की जनता ने, देश की जनता नहीं कहूँगा मैं, पूरा मन बना चुक बना चुकी है देश की जनता कि नरेंद्र मोदी जी को दोबारा प्रधानमंत्री बनाना ही बनाना है। ऐसी स्थिति हिसार की है। मुझे निश्चित तौर पर यकीन है हिसार की जनता एक तरफा पोलिंग करने जा रही है और कमल के फूल पर इतने बटन दबा देगी, लाखों वोटों से विजेंद्र सिंह जी यहाँ से विजयी होंगे और हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दोबारा बनेंगे।
जैसे लोगों से हमने बातचीत की, लोगों का ये कहना है कि चौधरी वीरेंद्र सिंह पहले यहाँ से पावर में, अभी भी पावर में हैं, पहले भी रहे हैं, उसके बावजूद हिसार अपने लोकसभा क्षेत्र हरियाणा में उन्होंने कोई विकास कार्य नहीं करवाया। किस मुँह से विजेंद्र सिंह को वोट दें?
ये राष्ट्र की बात है, देश की बात है। नरेंद्र मोदी जी और राहुल गांधी जी का कंपैरिजन है, वीरेंद्र सिंह जी का कंपैरिजन नहीं कर रही जनता। वीरेंद्र सिंह जी एक हमारे कैबिनेट मंत्री रहे हैं और उन्होंने काफ़ी हद तक विकास के कार्य भी किए हैं। हिसार से उनका उचाना जो हल्का पड़ता है, उचाना से उनकी पत्नी विधायिका भी हैं और जनता इतने सालों से उन्हें चुनती आ रही है और जनता ही प्रमाण देती है हर चीज़ का। जनता ने ही उन्हें चुना, विधायक भी बनाती रही है, सांसद भी बनाती रही है। सौ सालों का राजनीतिक परिवार है। मैं तो नहीं मानता जो आप जो ये क्वेश्चन किया है, मैं पूरी तरह से संतुष्ट हूँ उनके कार्यशैली से।
जैसे राजनीतिक पार्टी में जो भी नेता होती है, जिस पार्टी में जाएं, जिस थाली में खाते हैं, उसी की गुणगान करना शुरू कर देते हैं। जैसे चौधरी वीरेंद्र सिंह ज़्यादा टाइम उन्होंने 40 से मतलब मेरे ख्याल से 40-50 साल उन्होंने कांग्रेस में निभाया, रिसेंटली वो आए हैं और आप भी रिसेंटली आप भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं, तो इस विषय पर आप क्या कहेंगे? जिस पार्टी में आप लोग तो उसके गुणगान शुरू कर देते हैं।
देखिए, मैं जिस पार्टी में हूँ, मैं आप पहले भी आप मेरा इंटरव्यू कर चुके हैं इस विषय पे और क्वेश्चन में से आप मेरा रखें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। मैं पहले आप जो पूछना चाहते हैं जिस भी पार्टी में था, मैं हमेशा संघर्ष किया मैंने पार्टी में और पार्टी सिर्फ़ एक में ही होया मैं कुलदीप के साथ, ठीक है। और कुलदीप चला गया कांग्रेस में, मैं तो नहीं गया कांग्रेस में। कांग्रेस की नीतियों के हमेशा खिलाफ लड़े और कांग्रेस के साथ हम कैसे खड़े हो सकते हैं जाके। और एक साल तक मैं संघर्ष अपने हिसार जन संघर्ष समिति के माध्यम से भी करता रहा। हिसार की जनता चाहती थी कि मैं भारतीय जनता पार्टी में जाऊँ और भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से प्रभावित होकर ही जनता ने ही एक इतना बड़ा मैंडेट और इतना बड़ा संदेश दिया, अट्ठाईस हज़ार से भी अधिक वोटों से मुझे जितवाया। ये जनता ने मोहर लगाई और जनता ही एक प्रजातंत्र में फैसला करती है और ऐसा फैसला जनता ने किया है और आगे भी जनता ये फैसला करने जा रही है। मैं तो पूरे शहर में घूमता हूँ और पूरे शहर में एक ही माहौल है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी विजेंद्र सिंह जी यहाँ से निश्चित तौर पर भारी मतों से विजयी होंगे।
जैसे आपके प्रतिनिधि थे यहाँ से रेखा एरन, अभी सुबह हमारी बात हुई हम हनुमान एरन जी से, वो कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में मेयर के चुनाव में वोट खरीद फरोख्त का काम किया और इसमें भी वही कार्य करेगी।
देखो, विपक्ष का काम है, इतने सालों तक साढ़े चार साल वो बीजेपी का प्रचार करते रहे। शायद आपके ही एक लाइव इंटरव्यू में मुझे वो सुनने को मिला था कि भाई बहुत विकास कार्य भारतीय जनता पार्टी ने साढ़े चार साल तक ये कहते रहे, जब मेयर के चुनाव में टिकट नहीं मिली तब वो विपक्ष की भूमिका में आ गए।
जैसे दुष्यंत चौटाला का एक आरोप है कि हिसार से सांसद है भारतीय जनता पार्टी के तीन सांसद है, एक तो चौधरी वीरेंद्र सिंह, उधर से डीपी वत्सी, इधर से सुभाष चंद्रा जी और उधर से कांग्रेस के कुमारी शैलजा जी। लेकिन सांसद में राज्यसभा में सिर्फ आवाज़ उठाते हैं, जो आवाज़ बुलंद करते हैं समस्याओं को लेकर, दुष्यंत चौटाला अकेले और नहीं करते। इस विषय पे आप क्या कहेंगे?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, सभी के सभी। और ऐसे आप जो हमारे सांसदों के बारे में बोल रहे हैं, आप रिकॉर्ड में देखिए जाके, हमेशा उनकी हाजिरी है, हमेशा जनता की आवाज़ उठाई है। और अभी डीपी वत्स जी देश की इतने ऊँचे पद जनरल से जो उन्होंने सेवानिवृत्त हुए गए और भारतीय जनता पार्टी उनकी सेवाओं को देखते हुए उन्हें राज्यसभा सांसद चुना। ऐसे व्यक्ति के बारे में लांछन लगाना मैं नहीं समझता।
नहीं, राज्यसभा का सांसद तो चुना, लेकिन विकास कार्य में तो कोई योगदान नहीं है उनका।
तो विकास कार्य में क्यों योगदान नहीं है? आप उन, आप उनके ग्रांट का वो लेटर लिखो ना कि कहाँ कहाँ उन्होंने सड़कें बनवाई, जो उनके जो जो उनका कोटा है उन्होंने यूज़ किया, ठीक है।
क्या विकास किया है उन्होंने?
और सांसद का काम राज्यसभा में आवाज़ उठाना है, वहाँ उनकी पूरी हाजिरी है और हमेशा अपनी आवाज़ इलाके की बुलंद करते हैं, हरियाणा की बुलंद करते हैं, सेना की बुलंद करते हैं। और आज वही नतीजा है, आज भारतीय सेना को कैसे छूट मिली और कैसे आज पाकिस्तान का मुंह तोड़ जवाब भी दिया। ये सत्तर साल तक इनकी सरकार रही, आज तक जवाब नहीं दिया।
धारा 370 लगाई इन्होंने, हम हटाने की बात करते हैं। देश में दो कानून इन्होंने बनाए, हम हटाने की बात करते हैं। ये देश द्रोह के कानून के हटाने की बात करते हैं, हम लगाने की बात करते हैं। हम राष्ट्र हित की बात करते हैं, ये राष्ट्र के अपमान की बात करते हैं। तो जनता हमें चुन रही है। जनता का फैसला है कि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र हित की पार्टी है।
तो हमने मान लिया कि आप कह रहे हैं कि हिसार की जनता जो विकास करता है उसके साथ लगती है। पिछले दिनों आप यहाँ से मेयर चुने, आपके लोगों ने आपके विकास कार्य देखा। अभी पिछले दिनों मिलेनियम पैलेस से पंजाबी समुदाय के लोग इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा कि जैसे हमने कहा बात की कि गौतम सरदाना जी को सपोर्ट दुष्यंत चौटाला जी ने किया था चुनाव में, इस बार गौतम सरदाना जी एक उनका कार्य को देखते हुए हमने किया, इस बार अपने दुष्यंत चौटाला के कार्य को देखते हुए हम लोग दुष्यंत चौटाला जी को सपोर्ट करेंगे। इस वजह से आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार था और उनकी पार्टी कोई उम्मीदवार नहीं लड़ रहा था। यदि उन्होंने मुझे सपोर्ट किया है तो जनता उनकी कार्यशैली भी देख रही है, मेरी भी देख रही है। मैंने और उनके एक एक वोट ने तो चुनना नहीं, तो जनता ने चुनना है तो जनता ही चुनेगी।
जैसे हमने देखा था आपके मेयर के चुनाव में जो आपके कंधे से कंधा मिला के चल रहे थे पंजाबी समुदाय के लोग, जो कि अब अलग अलग संगठन से जो प्रधान है और हैं, वो अब दुष्यंत चौटाला जी को साथ दे रहे हैं।
ऐसा है, एक कुछ लोगों से समुदाय नहीं बनता। समुदाय तो एक हिसार है हमारा, सभी जातियों के लोग रहते हैं। हमने तो कभी जात पात की राजनीति नहीं करी, कोई एक समुदाय की राजनीति नहीं करी। हमने तो हमेशा हिसार की जनता को साथ लेके संघर्ष भी किया। और कुछ लोग जब इकट्ठे हो जाएं तो उनसे समाज नहीं बनता। आप लोग जो क्वेश्चन कर रहे हैं, ये, ये जो चुनाव है देश हित का चुनाव है, राष्ट्र हित की लड़ाई है। राहुल वर्सेस नरेंद्र मोदी चुनाव है कि कौन देश का प्रधानमंत्री बनेगा। मैं तो ये मानता हूँ क्वेश्चन तो होना चाहिए ये कि देश का प्रधानमंत्री कौन बनेगा, उसके लिए मतदान करना हमने। और मतदान जो मेयर के चुनाव का इससे देखना ही नहीं चाहिए।
क्या आपको सपोर्ट किया था दुष्यंत चौटाला ने मेयर के चुनाव?
ये, ये उनको पता ही है, उनको पता है कि कैसे किया था। भाई उनके पास कोई विकल्प नहीं होगा, ठीक है। और एक
तो वो कहते हैं कि गौतम जी को मेरा अभी सपोर्ट करना चाहिए इस चुनाव में।
मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ कि मैं भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार मेयर का था और भारतीय जनता पार्टी का सच्चा सिपाही हूँ। मैं हिसार की जनता से यही अपील करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान कमल के फूल पर बटन दबाकर करें।
उधर से कुलदीप बिश्नोई कहते हैं कि हमने पंजाबी समुदाय को सबको एक समान रखा, गौतम सरदाना जी को मैंने यहाँ से चुनाव लड़ाया, तो पंजाबी समुदाय को मुझे भी सपोर्ट करना चाहिए।
मैं आपको पहले कह चुका हूँ, ये ओछी राजनीति करते हैं। मैं कह रहा हूँ, हम देश की राजनीति कर रहे हैं, हम जनता के हक की बात करते हैं, ये, ये जात पात की बात करते हैं। जात पात की बात करनी ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी चुनाव में। आप जनता से वोट मांगो, आप अपना एजेंडा रखो, आप ये समाज की बातें क्यों करने लग गए? लोकसभा का चुनाव है, आप ये कास्टिज्म की बातें, कभी जाट नॉन जाट की बातें, कभी पंजाबी की बातें, कभी अग्रवाल की बातें, ये चुनाव जनता का है, देश के भविष्य का सवाल है, हमारे राष्ट्र के भविष्य का सवाल है।
ना कि ये समाज को बांटने का सवाल है। हमारी भारतीय जनता पार्टी ने एक भी कार्य ऐसा किया हो, राष्ट्रहित का कार्य करती है, हमेशा सभी को साथ लेकर लेकर चलने का कार्य हमारे मुख्यमंत्री जी भी करते हैं। सबका साथ सबका विकास का नारा दिया, आज उसी पर चलते हुए एक जनता ने पहले पांच मेयरों के चुनाव पे मोहर लगाई, फिर जींद के चुनाव पे मोहर लगाई, और अब दस की दस लोकसभा की सीटें भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में देकर जनता एक तरफा जो हरियाणा का संदेश देगी। मैं हरियाणा की जनता का धन्यवाद एडवांस में करता हूँ।
लोग कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के पास कोई मुद्दा नहीं है, भारतीय जनता पार्टी सेना के नाम पर वोट मांग रही है। उधर से कांग्रेस पार्टी कहती है कि चोर चौकीदार चोर है के नाम पे, तो ये दुष्यंत चौटाला का और जनता का आरोप है।
ऐसा है, ये तो ट्रेलर देख चुके हो आप, पांच मेयर के चुनाव का भी, भी मैंने बताया, हाँ, और जींद उपचुनाव का भी देख चुके हो। हरियाणा की बात कर रहा हूँ आपसे मैं। हरियाणा में जो भी हमारा घोषणा पत्र था पार्टी का, वो लगभग पूरा कर दिया। उससे एक्स्ट्रा जाकर भी हमने जनता की मांगों को पूरा किया, चाहे बुढ़ापा पेंशन का मामला हो 2000 की, चाहे नौकरियों में पारदर्शिता हो, और चाहे ट्रांसफ़र में हो, हर वर्ग के लिए कार्य किया। किसानों के लिए आज तक किसी ने सोचा नहीं, आज उनके अकाउंट में दो किस्तें आ चुकी। स्टेट गवर्नमेंट ने भी पैसे डाले, केंद्र सरकार ने भी पैसे डाले। आयुष्मान योजना है, प्रधानमंत्री आवास योजना है, ऐसी योजनाएं गिनाने बैठूँ तो शाम तक योजनाओं का ही सिलसिला चलता
जैसे योजनाएं बहुत है, अपने लोगों के किसान के खेतों में पैसे भी आए, सारी चीज़ें, लेकिन जो किसान की समस्या है, मुख्यमंत्री जी बार बार कहते हैं अब सरसों हम खरीद रहे हैं, उधर से गेहूं की बात करते हैं। कल ही लोगों ने यहाँ पे मंडी में उन्होंने सड़क जाम किया, जैसे अमित शाह जी कल बरवाला में आए थे, वहाँ पे किसानों ने जो कोशिश की काले झंडे दिखा, उनके विरोध में उनको वहाँ से भगाया भी गया। तो इस विषय पर आप क्या कहेंगे?
तो चुनाव का समय है, आज गांव में भारतीय जनता पार्टी और किसान गांव में पूरे के पूरे भारतीय जनता पार्टी के साथ ही है। कुछ लोग हमेशा होते हैं, अगर उनकी बारदाने की थोड़ी कमी आई है तो जल्द से जल्द मुख्यमंत्री ने कल ही कह दिया कि दूर हो जाएगी। अब फसल आप देखो ना, एक अच्छा एक प्रदेश का मुख्यमंत्री बना, आज फसलें भी अच्छी हो रही हैं, इतनी फसल आ रही है, दो दो फसल इकट्ठी आई। अब उस चीज़ को पॉजिटिविटी में भी लीजिए कि एकदम इतना अनाज आ भी रहा है, सर, सरकार संभाल रही है, सरकार ने कब नहीं संभाला, एक एक दाना खरीदा जाएगा।
सरकार से संभाला नहीं जा रहा।
अब कोई दिक्कत मान लो एक दो दिन आ गई, अब चुनाव भी चल रहा है, तो ये दो दिन में सारी समस्या दूर
कई दिन से चल रहा है, जैसे पिछले दिन नलवा में मुख्यमंत्री आए तभी उन्होंने कहा था, उसके बावजूद यूं क्यों मुद्दा और किसान यूं क्यों वहाँ वहाँ पे मंडियों में रो रहा है।
ये दो दिन में पूर्णतः हल होने जा रहा है, बारदाना मंगा भी लिया गया है, सब कुछ हल होने जा रहा है।
तो आपको क्या लगता है हरियाणा में कितने सीट भारतीय जनता पार्टी ले पाएगी?
दस की दस।
किसी का कोई खाता नहीं खुलना।
तीनों पार्टियाँ कह रही है दस की दस भी है, किसके हिस्से में कितने आने वाली है?
ये तेईस तारीख बता देगी, हम तो फिर भी यही हैं। पहले पाँच की पाँच जीत के दिखाई है हमने तो। ये तो कहते रहे हमने जीत के दिखाई है, अब दस की दस जीत के दिखाएँगे।
हिसार में क्या रहेगा? हिसार का चुनाव जो है, इधर से भव्य बिश्नोई आपके पुराने साथी थे उनके, इधर से दुष्यंत चौटाला जी, इधर से विजेंद्र सिंह जी, किसका मार्जिन और कौन किन किन का टक्कर रहेगा इनमें?
टक्कर है ही नहीं। टक्कर तो जब कहना किस कोने में है टक्कर, कहीं नहीं टक्कर। ये तो आपस में टक्कर मार रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी पूर्ण रूप से बीच में से पूर्ण रूप से विजयी जनता बना रही है।
बीच में से निकल जाएगी।
मोदी जी को दोबारा चुन रही है। मोदी जी की कार्यशैली को देखा उन्होंने, पहली बार अपने आप को सुरक्षित महसूस जनता कर रही है और जनता यही चाहती है। आज आप पहले देखिए, हम किसी को वोट की अपील करते हैं ना, वो पहले ही कह देते हैं मोदी को दे रहे हैं। हमें किससे वोट मांगने की ज़रूरत इतनी नहीं पड़ रही कि हर कोई वोट मांग रहा है मोदी जी के लिए। आज अब कहीं भी सर्वे अपना भी किया भी होगा आपने, आप कर लो चाहे पूरा शहर, मुझे तो नहीं लगता किसी और के पक्ष में कुछ जाने वाला है, बिल्कुल खाली रहेंगे ये। और हंड्रेड परसेंट यहाँ से भारी मतों से विजेंद्र सिंह जी विजयी होंगे।
जैसे नरेंद्र, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए फतेहाबाद में, यहाँ से अमित शाह जी बरवाला में आए, उसका भी कोई असर रहेगा इसमें?
बिल्कुल रहेगा। वहाँ पे फतेहाबाद में मोदी जी को देखने के लिए इतनी भीड़ उमड़ी, बिठा जगह तो ख़त्म ही हो गई थी वहाँ, आसपास लोग खड़े रहे और जब तक हेलीकॉप्टर जब तक उड़ा नहीं, जब तक जनता वहाँ टिकी रही। ऐसा ही अमित शाह जी के कार्यक्रम में हुआ। ये जनता का प्यार इतना, इनको सुनने के लिए लोग इतना अपने आप पहुँचते हैं और नरेंद्र मोदी जी को तो आज देखने के लिए इतनी जनता आती है कि वो एक साक्षात रूप में जो राष्ट्र का भला कर रहे हैं वो नरेंद्र मोदी जी ही कर रहे हैं।
जैसे लोग आरोप लगाते हैं दुष्यंत चौटाला की बच्चा पार्टी है, और बच्चा पार्टी ने कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के उनमें मतलब उनके आँसू छुटवा दिए कि प्रधानमंत्री को भी यहाँ आना पड़ा, अमित शाह जी को भी यहाँ आना पड़ा, राहुल गांधी भी यहीं हरियाणा में देख रहे हैं, उधर से प्रियंका गांधी भी आ रही हैं, तो क्या कहेंगे आप?
देखिए, चुनाव में बड़े नेता तो आएंगे ही आएंगे, चाहे उनकी पार्टी के हैं चाहे हमारी पार्टी के हैं। ये तो चुनाव प्रक्रिया है, ये तो एक चुनाव का हिस्सा है। लेकिन राष्ट्र के लिए पार्टी, मैं बताऊं आपको, जो पूरी एक देश में लड़ रही है पार्टी, वो भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है। जो बाकी पार्टी क्षेत्रीय पार्टियां हैं, क्षेत्रीय पार्टियां कहाँ प्रधानमंत्री बनेंगे और कहाँ देश का भविष्य है उनके हाथ में। अब बीजेपी की तो एक टीम है जो पूरे इंडिया में लड़ रही है, पूरे भारत में लड़ रही है, और कांग्रेस तो क्षेत्रीय दल थोड़े दिन में क्षेत्रीय दल ही बन जाएगा ये। और कहीं कहीं तो इनको कहीं दो सीटों पे समझौता करना पड़ रहा है। और यूपी जैसी, उत्तर प्रदेश जैसे इतने बड़े राज्य में कितनी सीटों पर लड़ रहे हैं? कहाँ सरकार बनाने की बात करते हैं? सरकार बनाने जितनी सीटों पर तो चुनाव ही नहीं लड़ रही है। और जनता को बेवकूफ़ बनाने की बात करते हैं। और राहुल गांधी जी हों, चाहे प्रियंका गांधी जी हों, इनको क्या मौका नहीं मिला देश की सेवा करने का? इतने साल इनके नाना प्रधानमंत्री रहे, दादी प्रधानमंत्री रहे, इनके पिताजी प्रधानमंत्री रहे। अब सारा देश तो इनके हाथ में था, जब तक ये कहाँ गए थे। अभी हरियाणा में तो इतने आरोप भी इन पे लगे, एक चल भी रहा है भूमि घोटाले का। तो राष्ट्र हित में आप ये देखिए, मोदी जी पाँच साल में प्रधानमंत्री रहे, एक भी आरोप इनके ऊपर नहीं लगा और ना कोई ऐसा कुछ किया हमारी पार्टी किसी भी कार्यकर्ता ने। पूरी ईमानदारी से भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र की सेवा कर रही है और निश्चित तौर पर दोबारा जनता प्रधानमंत्री इसीलिए ही बना रही है।
जैसे चुनाव का दौर है चलेगा, पिछले दिनों आप मेयर के चुनाव में भागदौड़ किए, आपने यहाँ से सीट आज आप जीत पाए, उसके तुरंत बाद ये लोकसभा चुनाव आ गया, उसके बाद लगता है कि विधानसभा चुनाव में आ गया, जनता की सेवा कब करेंगे? मेयर पद को आपको बिठा दिया, कुर्सी में तो बिठा दिया लोगों ने, लेकिन जनता शहर का विकास तो शुरू नहीं हुआ अभी।
शहर का विकास आप बिल्कुल आपको शायद पता नहीं, शायद डेढ़ सौ करोड़ के काम तो इस समय भी चल रहे हैं,
वो पुराने चल रहे हैं, आपके कार्यकाल में जो शुरू किया गया,
वो मैंने ही शुरू किए हैं।
जो आवारा पशु की बातें करते थे, आवारा पशु यूं क्यों अभी दिख रहे हैं सेक्टर चौदह में पंद्रह में, कहीं भी आप जाओ रात के समय में ऐसा हाल होता है कि सड़क पूरा जाम कर देते हैं आवारा पशु से। आपका पहले यह था कि मिलते ही मैं आवारा पशु के लिए कार्य करूंगा, सफाई व्यवस्था के लिए कार्य करूंगा, बहुत सारी चीज़ें अभी भी।
लोकसभा चुनाव पे शुक्र आप मेरे मेयर के मुद्दे पे आए, पहले तो आपका धन्यवाद। पशुओं के पचास एकड़ भूमि पे कार्य चल रहा है और पीछे हमने पकड़े भी सही, लेकिन स्पष्ट रूप से कह रहा हूँ जो लोग ये पशु छोड़ते हैं, और पीछे हमारे एक कर्मचारी की टांग भी तोड़ी, केस भी दर्ज है, एक बारह को इधर पीएलए चौकी में मामला दर्ज है, एक इधर मिलगेट थाने में दर्ज है। तो ये कर भी शहर की जनता में कुछ शरारती तत्व कर रहे हैं। पचास एकड़ भूमि में काम चल रहा है, कुछ ही दिनों में कार्य पूर्ण हो जाएगा। निश्चित तौर पर जो मैंने जनता को कहा था, बिल्कुल निश्चित पशुओं से, बेसहारा पशुओं से मुक्त शहर करके दिखाएंगे।
कब तक?
ये आपको कहता रहा हूँ, पचास एकड़ में काम चल रहा है और कार्य शुरू भी है, लेकिन जो जिस स्पीड से होना चाहिए आचार संहिता हटेगी, उसके बाद ही हम कुछ आगे ठोस निर्णय जो इसमें प्रक्रिया अपनानी है। कुछ एक अभी हमारे पास संस्थाएं भी आती हैं समाज से, जो शहर की संस्थाएं भी इस कार्य में मदद करने के लिए तैयार हैं। उसके लिए एक औपचारिकताएं जो मीटिंग करनी है और जो हमने सिस्टम बनाना है वो एक बिल्कुल प्लान तैयार है। और सफाई की विषय में बात करी, बत्तीस गाड़ियां तुरंत बैठते ही खरीद चुके हैं हम। डस्टबिन फ्री शहर जिसको जल्द हम बना के दिखाएंगे आपको।
और जैसे ही ये गाड़ियाँ ड्राइवर हमने रखने हैं, वो चार संहिता के कारण नहीं रख पाए और जैसी ये गाड़ियाँ आएंगी, डस्टबिन यहाँ से उठते जाएंगे। और जो भी हमें कुछ और भी प्लान करना पड़ा, डस्टबिन फ्री सिटी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसमें, दो तीन महीने में हम ये काम कर देंगे।
City Big News समय देने के लिए गौतम जी बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका विशेष धन्यवाद। आपने जो इतना जनता की, जनता जो सुनना चाहती थी वो आवाज़ आपने मेरी भी पहुँचाई। आपका बहुत बहुत।
ये थे हिसार के मेयर गौतम सरदाना। इनसे हमने भारतीय जनता पार्टी की जो अफवाह चल रही है कि पंजाबी तबका एक पार्टी को समर्थन दे रहा है दूसरे पार्टी को, उस चीज़ को लेकर इन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि ये कहते हैं कि अलग अलग पंजाबी तबका एक में नहीं है, समुदाय के किसी के साथ किसी का जुड़ाव है, किसी के साथ किसी का जुड़ाव है। तो इनका कहने का मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी हिसार से जो दुष्यंत चौटाला हैं, कुलदीप बिश्नोई हैं, उनके अबलने में भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीत दर्ज करेगी। और उन्होंने ये भी कहा कि जो मेयर रहते हुए जो कार्य इन्होंने वादा किया था लोगों से, उस कार्य पे भी ये चुनाव के तुरंत बाद उसमें भी ये काफ़ी तेज़ी से काम करेंगे और शहर में जो आवारा पशु है और सफाई व्यवस्था है उसको सुचारू रूप से चलाएंगे। कैमरामैन सौम्या माथुर के साथ City Big News के लिए रमेश शर्मा।